bansi lal की सबसे अच्छी बात जो थी चौधरी bansi lal की, वो एक एबल एडमिनिस्ट्रेटर थे और विजनरी थे। आप कभी भी वो देखिए कितनी तीन बार चीफ मिनिस्टर रहे वो haryana के, कभी भी वो मास लीडर उस रूप में नहीं हो पाए जैसे चौधरी देवीलाल हुए, उस तरीके के मास लीडर नहीं हुए। लेकिन जो bansi lal जी के साथ जो प्लस पॉइंट्स थे वो काफी इंपॉर्टेंट है। एक तो उनके पास जो फंड्स का फ्लो था वो काफी था उस टाइम पे। देखिए haryana नया स्टेट बना था और इंदिरा गांधी की सरकार थी और पैसे की कोई दिक्कत उस रूप में नहीं थी। तो जब आपके पास पैसा था और एक विजन था, प्लस विकास की गुंजाइश बहुत थी, क्योंकि था ही कुछ नहीं, जैसे हम बात कर रहे थे कि बहुत ही बैकवर्ड एरिया था। तो जैसे सड़कों की कनेक्टिविटी उन्होंने की, haryana पूरे देश में पहला प्रदेश था, ऑफकोर्स छोटा प्रदेश है, लेकिन बहुत बड़ी अचीवमेंट है कि पहला प्रदेश था और उसके अंदर हर गांव तक सड़क पहुंची। इसी तरीके से हर गांव तक बिजली पहुंची। ये उस टाइम स्मॉल अचीवमेंट्स नहीं थे। आज तो आप कह देते हैं कि पूरे देश में हमने ये कर दिया। उस टाइम साधन भी सीमित थे, टेक्नोलॉजी भी उतनी एडवांस नहीं थी। और bansi lal जी का जो सबसे बड़ी गजब की चीज जो मैं आज तक जिसका कायल हूं, वो टाइम बाउंड इंप्लीमेंटेशन में बड़ा भरोसा करते थे। वो आपके पास आए कि हाँ बताइए त्यागी जी ये प्रोजेक्ट आप कितने दिन में कर देंगे, तो आपने कहा साहब छह महीने में। तो वो कहते थे ठीक है मैं छह महीने दो दिन में आऊंगा। तो वो उनकी अप्रोच थी। तो आपको अंगेज भी कर लिया, आपके अंदर एक भरोसा भी दे दिया। और जब आप bansi lal जी जब मुख्यमंत्री के तौर पे आपसे बात कर रहे हैं तो आपके पास किसी चीज की वैसे भी कमी नहीं कमी नहीं रहेगी। Administration will be on at par with you on page. तो उसमें जो छिटपुट जो दिखते टेक्निकलिटीज आजकल आती हैं वो उस दौर में उसकी गुंजाइश नहीं थी। और एबल एडमिनिस्ट्रेटर, कठोर एडमिनिस्ट्रेशन, डिलीवरी का आदमी एंड विद ए विजन, तो उन सारी चीजों ने कहीं ना कहीं haryana को जो एक अपने पैरों पे खड़ा होने में काफी मदद की। ये haryana के सियासत के इतिहास में ये सबसे बड़ी एक क्वेरी है जिसको अपन सारे रिसर्च करते रहते हैं बीच बीच में। और bansi lal जी के साथ जो ये हादसा हुआ, जिस तरह के हालात बने, वो तीसरी टर्म में बने। पहली टर्म तो शुरू में थी उनकी, बीच में जब भजनलाल जी को हटा के सेंटर में बुलाया गया उनको, उस समय टाइम बहुत थोड़ा था उनके पास, बहुत कम, ग्यारह महीने के आसपास था। और जब वो ग्यारह महीने में आए तो स्टेट, हमारी haryana स्टेट जो मूड बनाती है ना, वो टर्म के साढ़े तीन चार साल के बाद बना ही लेती है, ये मान के चलिए। तो उस टाइम डिसीजन ये लगभग लोगों ने ये मूड बना लिया था, पॉलिटिशियन भाप भी लेता है कि Congress is on its way out, ये सच्चाई है। तो उस टाइम जो उनकी एडमिनिस्ट्रेशन पे ऑफकोर्स ग्रिप तो थी, लेकिन वो डिलीवरी सेवेंटीज वाली डिलीवरी नहीं थी तमाम कारणों के चलते। और उस सारे जो bansi lal जी ने जो सारा अर्जित किया था, एक, एक शासक, एक प्रशासक के नाम पर, एक विजनरी लीडर के तार उस पर, और एक विकास पुरुष के नाम पर, जो छियानवे से निन्यानवे की उनकी टर्म थी, मुझे ये कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं लगती कि उन्होंने जितना जीवन भर अर्जित किया था, चाहे वो रेल मंत्री के नाते, चाहे वो रक्षा मंत्री के नाते, चाहे वो haryana के मुख्यमंत्री के नाते, उसको उन्होंने गंवा भी दिया।
कारण क्या रहे उस पर हम बहस कर सकते हैं। शराबबंदी उसका सबसे बड़ा कारण रहा, और शराबबंदी जो उनका सबसे फेवरेट एक तरीके से जिसके उस पर चढ़कर वो सत्ता की उस पर आए थे, बेशक वो bjp के उससे आए थे, उसमें जो आरोप लगे शराब की तस्करी के, उनके अपने लोगों पे ही लगे, और टू दैट एक्सटेंट उनके बेटे पे भी लगे। एक जो आपकी जो यूएसपी है आप डिलीवर करते हैं, वो डिलीवरी वो नहीं हो पाई 96। दूसरा जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज थी कि उनकी अपनी मेजोरिटी तो थी नहीं, और bjp को haryana में सत्ता का ताजा सुख, क्योंकि देखिए देवीलाल जी की तो एक काम करने का एक शैली थी, चौटाला साहब की एक काम करने की शैली थी, वो किसी अलाई को बियॉन्ड ए पॉइंट कैरी नहीं करते, अपने मन से काम करते। बंसीलाल जी के वो हालात नहीं थे, वो जैसा आपने बिल्कुल ठीक कहा है कि वो बैसाखियों पे थे, और वो बैसाखी अल्टीमेटली उनका जो पूरा जीवन की कुल जमा पूंजी थी उसने उसको कहीं खराब करने की कोशिश की, चाहे वो शराबबंदी का मामला हो, चाहे डिलीवरी का मामला हो, चाहे कंप्रोमाइजेज का मामला हो, चाहे परिवार के अंदर सरोज उस तरफ खींच रही है, सुरेंद्र उस तरफ खींच रहे हैं, और वो तमाम चीजें, उसके कारण जो उनका जो haryana की सियासत में जिस बड़े कद के साथ नाम लिया जाना चाहिए था, वो 99 की टर्म के बाद, और जिस तरीके से उन्होंने अपॉर्चुनिज्म भी किया एक तरीके से, पूरा जीवन बंसीलाल जी का क्या था, एंटी bjp, पूरा जीवन एक सैद्धांतिक तौर पे। और मैं और आप जब उनसे, हमारे उनसे संबंध व्यक्तिगत भी रहे तो बहुत ही नफीस आदमी थे वो, बातचीत के हिसाब से एक विजनरी लीडर थे। वो इस बात को आखिर तक पचा नहीं पाए कि यार मुझसे गलती हो गई हो, और वो उनके जीवन का ऐसी गलती थी व्यक्तिगत बातचीत में उनका कि मेरे को इसका पछतावा रहेगा। और वो पछतावा जिस दिन वो सोनिया गांधी से मिलने गए congress में मर्ज करने के लिए, और उनको डेढ़ घंटा बाहर बैठना पड़ा, त्यागी जी मैं था वहां पर, उनको इंतजार करना पड़ा, जनार्दन द्विवेदी लेके गए थे उनको। उस दिन उनके जब वो वापस आए तो उनकी आंखों में आंसू थे। उनका केवल एक ही था कि मैंने ये पार्टी छोड़ी क्यों, और छोड़ दी तो मैं वापस आया क्यों। दोनों ही चीजों का कष्ट था उनको, छोड़ने का भी और वापस आने का भी। जिन कंडीशंस में सरेंडर करके वो आए, आपकी पार्टी थी, आप सत्ता में थे, और उसमें भी गजब की बात यह है कि अपॉर्चुनिज्म, बंसीलाल जी से bjp ने समर्थन विड्रॉ कर लिया, उसके बाद congress का समर्थन ले लिया, और haryana में तीन ही तो पार्टियां थी, तो आप तो बेपेंदी के लोटे हो गए एक तरीके से। तो उस पॉलिटिकल अपॉर्चुनिज्म को भी, हालांकि बंसीलाल जी को जो मैं और आप जानते हैं, वो ये कह सकते हैं कि भाई जिस तरह के शासक थे वो, वो सत्ता को लात भी मार सकते थे, लेकिन इस केस में उनकी जो वो यूएसपी थी वो भी जीरो हो गई कि आज bjp के साथ है, कल congress के साथ है। सिद्धांतों की बात नहीं है, नीतियों की बात नहीं है, ये राजनीतिक अवसरवादिता की बात है। तो कहीं ना कहीं वो जो अर्जित पूंजी थी, मुझे लगता है कि इन कारणों से उसमें डिमिनिश भी हुआ और वो नेगेटिव में भी चलेगी एक स्टेज पर।